हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे Modern History MCQ Series का सेट नंबर सिक्स, जो कि आने वाले UPSC, EPFO, State PCS या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। Which two leaders visited India and serve for social regeneration? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, महात्मा गांधी और बाल गंगाधर तिलक। यहाँ पे मैं ऑप्शन ए पढ़ूंगा, सीधे आंसर बताते हुए चलूँगा। Which two leaders visited India and serve for social regeneration? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, महात्मा गांधी और Bal Gangadhar Tilak. Come to the next question. Who was the first speaker to discard the official wig and presided over the house wearing the Gandhi cap? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, G V Mavalankar. Who was the first speaker to discard the official wig and presided over the house wearing the Gandhi cap? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जी वी मावलंकर। अच्छा, ये प्रेसिडेंट कब बने थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के? 1946 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। On which of the following date the maker of the constitution of India doctor Bhimrao Ambedkar had died? Simply आपसे पूछ रहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मृत्यु कब हुई थी? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन बी, 6 दिसंबर 1956। सही आंसर क्या हो जाएगा? 6 दिसंबर 1956। और जन्म कब हुआ था इनका? 14 अप्रैल 1891। जन्म हुआ था आपका 14 अप्रैल 1891 और मृत्यु कब हुई थी? 6 दिसंबर 1956। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which year Rabindranath Tagore died? Rabindranath Tagore की मृत्यु कौन से साल में हुई थी? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 1941 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following had called Rabindranath Tagore as the great sentinel? Sentinel का मतलब क्या होता है? रक्षा पुरुष या प्रहरी। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, Mahatma Gandhi. Who among the following had called Rabindranath Tagore as the as the great sentinel? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, महात्मा गांधी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which one of the following statement is not correct about Rabindranath Tagore? तो देखो, इनके बारे में एक चीज़ याद रखो, इन्होंने स्वदेशी मूवमेंट का अपोज किया था, विरोध किया था। यहाँ पे ऑप्शन डी क्या है? He favour the economic aspects of Swadeshi movement, ये गलत है। इन्होंने फेवर नहीं किया था, अपोज किया था। और पूछ क्या रहा है, हमें चूज करना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। बाकी जो सारे स्टेटमेंट है वो आपके सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
Who said freedom is almost, freedom is almost within reach, we have to seize it? किसने कहा था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने। Who said freedom is almost within reach, we have to seize it? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who coined the slogan quit India? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Yusuf Meher Ali. Who coined the slogan quit India? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा यूसुफ मेहर अली। इसके अलावा इन्होंने एक और टर्म कॉइन किया था साइमन गो बैक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who of the following had written India salvation will not be achieved under the leadership of Mahatma Gandhi? यहाँ पे सेल्वेशन का मतलब क्या होता है? मुक्ति या आज़ादी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस। अच्छा, इन्होंने अपनी कौन सी बुक में लिखा था ये बात? Indian struggle. Indian struggle. Who of the following had written India salvation will not be achieved under the leadership of Mahatma Gandhi? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Everything else can wait but not agriculture, the above statement is attributed to. तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Jawaharlal Nehru. Everything else can wait but not agriculture, the above statement is attributed to. तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which year was the first cloth mill established in Bombay? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही, सॉरी हाँ ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ चौवन। In which year was the first cloth mill established in Bombay? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा अठारह सौ चौवन। Kings are made for public, public is not made for the king. Who among the following made this statement during the national movement? तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन सी मान लो दादा भाई, दादा भाई नौरोजी, और ऑप्शन डी मान लो नन। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Dadabhai Naoroji. Kings are made for public, public is not made for the king. Who among the following made this statement during the national movement? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा दादा भाई नौरोजी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The British Empire is rotten to the core, corrupt in every direction and tyrannical and mean. This statement was made by. देखो इसका मतलब क्या हुआ? रोटेन टू द कोर पूरी तरह से सड़ा हुआ। ब्रिटिश एम्पायर क्या है? पूरी तरह, पूरे तरीके से सड़ा हुआ है। Corrupt in every direction and tyrannical and mean. Tyrannical का मतलब होता है अत्याचारी, तो इस स्टेटमेंट को किसने दिया था? सिस्टर निवेदिता ने। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। The British Empire is rotten to the core, corrupt in every direction and tyrannical and mean, this statement was made by. तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, सिस्टर निवेदिता। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The founder of Boy Scout and Civil Guides movement in India was. तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, Baden Powell. The founder of Boy Scout and Civil Guides movement in India was. तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, बेडन पॉवेल। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। With reference to Indian freedom struggle which one of the following statement is not correct. तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। यहाँ पे ऑप्शन में क्या है? In 1931 the Congress session at Karachi opposed Gandhi Irwin pact. बिल्कुल गलत है, अपोज नहीं किया था, क्या किया था इन्होंने? अप्रूव किया था। यहाँ पे अपोज ना होगी क्या होगा? अप्रूव होगा। तो हमें चूज करना है कौन सा करेक्ट नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। बाकी ए बी सी तीनों स्टेटमेंट आपका सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Consider the following statement about Jawaharlal Nehru. पहला क्या है? He was the president of the Congress party in 1947। बिल्कुल गलत है। 1947 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे? जेबी कृपलानी। तो पहला गलत हो गया। दूसरा क्या है? He presided over the constituent assembly, ये गलत है। कौन बने थे? सबसे पहले बने थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा इंटरिम प्रेसिडेंट, और परमानेंट कौन बने थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अच्छा, पहली मीटिंग कब हुई थी? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की पहली मीटिंग कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946। एग्जाम में पूछता है 9 दिसंबर 1946। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपका गलत है। तीसरा क्या है? He form the first Congress ministry in United Province before India's independence. ये भी गलत है। He was not included in the first Congress ministry. तो तीसरा भी आपका गलत है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, नन इज करेक्ट। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The statement I am socialist and a republican and I am no believer kings and princes is associated with. तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following had been describe as the high priest of communism in India. तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, Jawaharlal Nehru. Who among the following had been described as the high priest of communism in India. तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जवाहरलाल नेहरू।
Who one of the following is the biographer of Jawaharlal Nehru? तो फ्रैंक मोरेज, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। Who one of the following is the biographer of Jawaharlal Nehru? Frank Moraes, option A आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who is known as father of dyarchy? Dyarchy का मतलब क्या होता है? द्वैत शासन। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, sir Lionel Curtis. Who is known as father of dyarchy? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, सर लियोनिल कार्टिस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Of the four forms of political protest mention below, which one is derived from the name of the person who used it as a political weapon for the first time? तो आंसर यहाँ पे होगा बॉयकट, जो हम लोग आजकल बॉयकट करते हैं। तो ये किसके नाम पे है? कैप्टन चार्ल्स सी बॉयकट के नाम पे, जो कि क्या थे? एक आयरिश लैंड एजेंट थे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Of the following events which stands third in third in chronological order. हमें क्या बताना है, जो इवेंट्स यहाँ पे दिया हुआ है तो तीसरे नंबर पे कौन सा आता है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में? तो देखो, चंपारण मूवमेंट हुआ था 1917 में, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920 में, क्विट इंडिया मूवमेंट ये आपका कब हुआ था? 1942, 1942। और दांडी मार्च कब हुआ था? दांडी मार्च आपका हुआ था 1930 में। तो तीसरे स्थान पे कौन आएगा? सबसे पहले चंपारण मूवमेंट, फिर आपका नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920 से 22, और तीसरे स्थान पे आपका आएगा दांडी मार्च। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, दांडी मार्च। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Choose the correct chronological order of the following events. Lucknow pact कब हुआ था? दिसंबर 1916, दिसंबर 1916। Formation of Swaraj party, Swaraj party का गठन हुआ था 9 जनवरी 1923, 9 जनवरी 1923। जालियांवाला बाग मैसेकर ये आपका हुआ था 13 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल, डेट भी आपको याद रखना है, 13 अप्रैल 1919। और बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु कब हुई थी? 1 अगस्त 1920, 1 अगस्त 1920। बस हमें अरेंज कर देना है। तो सबसे पहले कौन सा हुआ था? लखनऊ पैक्ट, तो सबसे पहले 1 हो जाएगा। इसके बाद आपका हुआ था जालियांवाला बाग मैसेकर 13 अप्रैल 1919 को, तो एक के बाद आपका आ जाएगा 3। फिर आपका हुआ था लखनऊ, सॉरी, फिर आपका कौन सा हुआ था यहाँ पे डेथ ऑफ बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु, तो 1 3 4, और फिर फॉर्मेशन ऑफ स्वराज पार्टी 9 जनवरी 1923, 2। तो सही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या हो जाएगा? 1 3 4 2। कौन सा ऑप्शन सही होगा?
ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 1342। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which lady contributed the largest in the Indian politics after 1947? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए अरुणा आसफ अली। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। It will be our blunder if we leave people of Bihar and their government unsafe before the, before the violence and uncivilized attack of league leaders in the year 1946. Who told this? तो किसने कहा था? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who raised the demand of complete independence for the first time in 1921? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Maulana Hasrat Mohani. Who raised the demand of complete independence for the first time in 1921? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा मौलाना हसरत मोहानी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who has held Muhammad Ali Jinnah most responsible for the parti-, parti-, partition of India? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Lord Mountbatten. Who has held the, who has held Muhammad Ali Jinnah most responsible for the partition of India? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड माउंटबेटन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who amongst the following presided over the all parties Muslim conference held at Delhi on 31 December 1928? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा Aga Khan. Aga Khan. Who amongst the following presided over the all parties Muslim conference held at Delhi on 31 December 1928? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आगा खां। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The Banaras session of August 1923 of the Hindu Mahasabha was presided over by? तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन डी पंडित मदन मोहन मालवीय। पंडित मदन मोहन मालवीय। और कितने डेलीगेट थे इसमें? 1500 डेलीगेट आए थे। 1500 डेलीगेट्स आए थे including Hindu, Jain, Sikh and Parsi. The Banaras session of August 1923 of the Hindu Mahasabha was presided over by? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा पंडित मदन मोहन मालवीय। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Identify the years those are closest to the founding of the Communist Party of India and the RSS respectively. तो आरएसएस की स्थापना कब हुई थी? 27 सितंबर 1925। और कम्युनिस्ट पार्टी की जो स्थापना हुई थी 25 दिसंबर 1925। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा दोनों के लिए 1925 1925। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The real name of the frontier Gandhi is? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा अब्दुल गफ्फार खां। इन्हें फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। What was the name of the movement started, started by Khan Abdul Ghaffar Khan against British? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा रेड शर्ट, जिसे और क्या कहते हैं?
खुदाई खिदमतगार। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला है, who of the following attack on doctor B R Ambedkar by saying Ambedkar has had his leadership thrust upon him by a winning British government because his service were necessary to embrace the nationalist leaders. तो किसने कहा था अंबेडकर जी के बारे में? तो उनका नाम था डॉक्टर बी एस मुंजी। उनका नाम क्या था? ऑप्शन ए भी सही नहीं होगा, ऑप्शन बी भी सही नहीं होगा, डॉक्टर बी एस मुंजी ने या बी एस मुंजे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The native state of Tripura became involved in the freedom movement early in the twentieth century because. तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, the Bengal revolutionaries took shelter in Tripura. सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। The native state of Tripura became involve in the freedom movement early in the early in the twentieth century because. तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, the Bengal revolutionary took shelter in Tripura. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The great poet Rabindranath Tagore emerge as a great painter when he was. तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जब वो सत्तर साल के थे, सेवेंटी ईयर। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Jagat Narayan Lal was sent to. तो इन्हें हजारीबाग जेल भेजा गया था। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The samadhi of Kasturba and Mahadev Desai are situated in the premises of. तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, आगा खां पैलेस पुणे में। The samadhi of Kasturba and Mahadev Desai are situated in the premises of. Option A आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, आगा खां पैलेस जो कि पुणे में है। अगले अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The tomb of Kasturba Gandhi is situated in the premises of. तो अभी बताया था आगा खां पैलेस पुणे, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। Who among the following was the author of the official history of Congress? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, पट्टाभी सीतारमैया। अच्छा, सुभाष चंद्र बोस जी ने इन्हें हराया था कांग्रेस के किस अधिवेशन में, कहाँ पे हुआ था? तो त्रिपुरी अधिवेशन में, त्रिपुरी अधिवेशन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। During the colonial period in India what was the purpose of the Whitley Commission? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, to report on existing condition of labour and to make recommendation. During the colonial period in India what was the purpose of the Whitley Commission? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, to report on existing condition of labour and to make recommendation. I S pre का एग्जाम है 2003 में आया हुआ था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मैच करना है, एक तरफ कमीशन का नेम गिवन है, दूसरी तरफ उनके चेयरमैन कौन थे। तो रेलवे कमीशन के चेयरमैन थे थॉमस रॉबर्टसन। तो एक आपका हो जाएगा फोर। रेलवे कमीशन के चेयरमैन थॉमस रॉबर्टसन, तो एक आपका क्या हो गया? एक का फोर हो गया। फेमाइन कमीशन, तो फेमाइन फेमाइन कमीशन ये गठित कब हुआ था? अठारह सौ निन्यानवे में। इसके चेयरमैन कौन थे? एंथोनी मैकडोनेल, एंथोनी मैकडोनेल। तो बी का आपका हो जाएगा पहला, बी का पहला। इरिगेशन कमीशन के चेयरमैन कौन थे? 1901 में सेटअप हुआ था, तो इरिगेशन कमीशन के थे कॉलिन स्कॉट मॉन्सरीफ, मॉनक्रीफ। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? कॉलिन स्कॉट। तो सी का आपका हो जाएगा दूसरा। इरिगेशन कमीशन के चेयरमैन थे कॉलिन स्कॉट, तो सी का आपका हो गया दूसरा, सी का दूसरा। डी क्या है? पुलिस रिफॉर्म कमीशन। तो पुलिस रिफॉर्म कमीशन के चेयरमैन थे, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछता है, एंड्रू फ्रेजर। तो डी का क्या हो जाएगा? तीसरा, डी का तीसरा है। Railway commission Thomas Robertson, Robertson, famine commission के एंथोनी मैकडोनेल, इरिगेशन कमीशन के कॉलिन स्कॉट और पुलिस रिफॉर्म कमीशन के थे एंड्रू फ्रेजर। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ए का फोर, बी का वन, सी का टू और डी का, डी का थ्री। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Mayo, Aldous Huxley, Huxley, Charles Andrews and William Digby. आपको बताना है इनके बीच में कॉमन रिलेशनशिप क्या था। What was the common relationship between Catherine Mayo, Aldous, Aldous Huxley, Charles Andrew, Charles Andrews and William Digby? इनके बीच कॉमन रिलेशनशिप क्या था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, they wrote commentaries on the condition of India during the British rule. Option A आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The year, year of Bengal famine in which millions of people died is. तो बंगाल फेमाइन जो हुआ था कब हुआ था? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 1943 में। कब हुआ था? 1943 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। To establish global peace and cooperation among the people, which of the following concept introduced by the Jawaharlal Nehru? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट था, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, नॉन अलाइनमेंट। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ से एग्जाम में पूछ सकता है, जो पहला नॉन अलाइंड समिट हुआ था कहाँ पे हुआ था? बेलग्रेड में। कौन सी ईयर में? सॉरी, कौन सी ईयर में? 1961 में। और कहाँ पे हुआ था? बेलग्रेड में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which part of India remain under Portuguese Portuguese control after fifteen August 1947? तो ऑप्शन ही आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, गोवा। जब देश आज़ाद हुआ था 15 अगस्त 1947 को, इसके बाद भी पोर्तुगीज के अंदर कौन सा स्टेट था अपना भारत का? तो गोवा, ठीक है। और 1961 में यह भा-, क्या बोलते हैं, भारत में शामिल हुआ था, 1961 में इंडिपेंडेंट इंडिया में शामिल हो गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following statements is not true for Jawaharlal Nehru. तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? Option D, he was influenced by German nationalism, ये गलत है। तो हमें क्या चूज करना था? नॉट ट्रू, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। बाकी ऑप्शन ए क्या है, he was influenced by socialism सही है, he was influenced by British liberalism ये भी सही है, he was influenced by Mahatma Gandhi ये भी सही है। हमें चूज करना था नॉट ट्रू, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, consider the following statements. Lord Mountbatten was the viceroy when Simla conference took place. तो ये गलत है। अच्छा, ये गलत क्यों है? क्योंकि लॉर्ड माउंटबेटन नहीं थे, कौन थे? लॉर्ड वेवेल थे, लॉर्ड, लॉर्ड वेवेल थे, तो ये गलत हो गया। दूसरा क्या है, Indian navy revolt 1946 took place when the Indian sailor in the Royal Indian Navy at Bombay and Karachi rose against the government. तो ये सेकंड आपका सही है। तो हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो ओनली टू आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, ओनली टू, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कंसाइडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला है आपका Ishwar Chandra Vidyasagar founded the Bethune school at Calcutta with the main aim of encouraging education for women. तो पहला स्टेटमेंट आपका सही है। दूसरा देखते हैं, Bankim Chandra Chattopadhyay was the first graduate of the Calcutta University, दूसरा भी सही है। तीसरा क्या है, Keshav Chandra Sen campaigning against sati lead to the enactment of law to ban sati by the governor general. तो यहाँ पे केशव चंद्र सेन ना होगी, क्या होगा? राजा राम मोहन राय होगा। तो तीसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, तो हमें चूज करना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो वन एंड टू। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, one and two. Come to the next question, who was the first Indian selected as a member of the British Parliament. तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, Dada Bhai Naoroji. Dada Bhai Naoroji. Who was the first Indian selected as a member of the British Parliament. तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, दादा भाई नौरोजी। और आज के आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं, the practice of indirect election in India was launched in which of the following year. तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन बी 1892। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।